नमस्कार, स्वागत है आपका Aisa Kaise Hua प्रोग्राम में। और आज इस फेसबुक लाइव में हम बात करेंगे भोपाल गैस त्रासदी की। उन्नीस सौ उनहत्तर का वो समय था जब यूनियन कार्बाइड India limited American factory आती है भोपाल और शुरू करती है सेवन नाम के कीटनाशक का उत्पादन। और इस कीटनाशक को बनाने के लिए जो केमिकल का इस्तेमाल होता है वो है मिथाइल आइसोसाइनेट, जो धीरे-धीरे कुछ सालों के बाद भोपाल की हवा में घुलने लगा और उसने पृष्ठभूमि तैयार की भोपाल गैस त्रासदी की। आज इसी की बात हम करेंगे, रेहान फ़ज़ल जी से पूरी इसकी जानकारी लेंगे। रेहान जी, ये भोपाल गैस त्रासदी भारत की सबसे बड़ी इंडस्ट्रियल डिजास्टर क्यों कही जाती है?
देखिए, इस ट्रेजेडी को दुनिया का सबसे बड़ा डिज़ास्टर माना जाता है। वैसे तो इसकी टक्कर के अगर हम तुलना करें तो रूस में चेरनोबिल न्यूक्लियर डिज़ास्टर हुआ था जिसमें हज़ारों लोग मारे गए थे। दो और तीन दिसंबर की रात, बल्कि कहें आधी रात को जहरीली गैस लीक होना शुरू हुई है यूनियन कार्बाइड के कारखाने से और इसकी वजह से हज़ारों लोग मारे गए। और जहाँ तक ऑफिशियल रिकॉर्ड की बात है, कुल मिलाकर तीन हज़ार सात सौ सत्तासी लोगों के मरने की बात स्वीकार की गई है। लेकिन जो लोग, जो एक्टिविस्ट हैं, जो उनके रिलीफ के लिए काम कर रहे हैं, उनके हिसाब से अगर उनकी बात मानी जाए तो इस एक्सीडेंट में आठ हज़ार से लेकर दस हज़ार के लोग के बीच में लोग मारे गए थे। और सरकार का कहना है कि ये जो दुर्घटना हुई थी इसमें पाँच लाख अट्ठावन हज़ार एक सौ पच्चीस लोग प्रभावित हुए थे कुल मिलाकर, और उसमें उनतालीस सौ लोग जो थे वो बहुत ज़्यादा गंभीर रूप से प्रभावित हुए थे। और ये गैस लीक के बारे में पता चला आधी रात के बाद, और ठंडी हवा चल रही थी, दिसंबर का महीना था, दो और तीन दिसंबर की रात थी, और उस हवा की वजह से ये गैस का रुख शहर की तरफ हो गया और उसने बहुत से लोगों को अपने आगोश में ले लिया, जो उनमें से बहुत से लोग सो रहे थे, बहुत से लोग जाग भी रहे थे। और सरकारी आंकड़ों की बात मानी जाए तो करीब तीन हज़ार लोग गैस रिसने के कुछ घंटों के अंदर ही मर गए थे। और इस तरह का अनुमान है कि कुल मिलाकर चालीस टन मिथाइल आइसोसाइनेट हवा में गई थी उस दिन। और ये बहुत ही जहरीली गैस है। आप तो रसायन शास्त्र पढ़ चुकी हैं, आप केमिस्ट्री, और इससे मिनटों में मौत हो जाती है जैसे ही आप गैस को इनहेल करते हैं। तो ये इस तरह से इसलिए इसको कहा जाता है दुनिया का सबसे बड़ा industrial disaster.
Industrial disaster. C two H three N O इसका केमिकल कॉम्बिनेशन था। और अगर हम इसकी बात करें रिसाव की, तो रेहान जी किस वजह से इस केमिकल का जो रिसाव वो हुआ था, मतलब वजह क्या रही?
देखिए, ऑफिशियल रिकॉर्ड ये कहता है कि एमआईसी गैस पानी के साथ मिक्स हो गई और इस पानी को प्लांट को कूल करने के लिए, मतलब ठंडा करने के लिए वहाँ रखा गया था और इस मिक्सचर की वजह से वॉल्यूम ऑफ गैस जनरेट हुई और जिससे टैंक नंबर 610 पर बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं कि प्रेशर पड़ा और जो उसका टैंक का कवर था वो जाता रहा और पूरी गैस, टनों गैस हवा में प्रवाहित हो गई और बहुत बड़े एरिया में और और अनुमान लगाया जाता है कि करीब पाँच लाख लोग इससे प्रभावित हुए इस उससे।
बिल्कुल, और करीब अड़सठ हज़ार लीटर लिक्विड मिथाइल आइसोसाइनेट के तीन तीन स्टोरेज टैंक जो है उस वक्त वहाँ पर मौजूद थे। और जैसा कि रेहान जी बता रहे किस तरह का मंजर था। लेकिन जब ये गैस फैली भोपाल में, तो भोपाल में और उसके आसपास के इलाकों में किस तरह का मंजर हो गया था और क्या वहाँ पर?
देखिए, उस समय उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल की पूरी जिसे कहते हैं जनसंख्या थी आठ दशमलव पाँच लाख, यानी आठ लाख पाँच हज़ार पचास हज़ार लोग रह रहे थे और करीब करीब आधी जनसंख्या या तो खांस रही थी या फिर आ, उनकी आंखों में खुजली हो रही थी, उनकी खाल पर खुजली हो रही थी, उन्हें सांस लेने में तकलीफ हो रही थी और इंटरनल हेमरेज भी हो रहा था, यानी शरीर के अंदर भी रक्तस्राव शुरू हो गया था, कुछ लोगों को निमोनिया हो गया था और जो रहने वाले उस कारखाने के आसपास रहने वाले लोग थे और ख़ासकर गांव में रहने वाले लोग थे, वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए थे। और जो यूनियन कार्बाइड का जो अलार्म सिस्टम था, जो ख़तरे के समय जो अलार्म बजता है, उसने बिल्कुल काम नहीं किया उस दिन, बल्कि आ, आ, कोई अलार्म बजा ही नहीं। और अचानक हज़ारों लोगों ने रुख किया अस्पताल का। तीन दिसंबर की सुबह थी और सारी शिकायतों के साथ वो अस्पताल की तरफ पहुंचे। और आजकल की तरह, आजकल तो भोपाल में बहुत सारे अस्पताल हैं, उन्नीस सौ चौरासी में सिर्फ दो बड़े अस्पताल हुआ करते थे पूरे शहर में। और अब आप कल्पना करिए कि दो अस्पतालों में शहर की आधी जनसंख्या अपनी तरह तरह की शिकायतों के साथ पहुंच रही है। वो सिंपली कैपेबल नहीं थे कि इतनी बड़े स्केल पर लोगों को देखना, और लोगों को सांस लेने में बहुत दिक्कत हो रही थी और वो कंफ्यूज थे पूरी तरह, उनको समझ में नहीं आ रहा था कि हो क्या रहा है। एक तो आधी रात को ये हो रहा था और डॉक्टर्स को भी तुरंत नहीं पता चला कि ये ये माजरा क्या है। और इस बीमारी की जो सारी बीमारी है इसका कारण क्या है, और हर आदमी उससे अफेक्टेड दिखाई दे रहा था। और कुछ जो मरीज थे उन्होंने शिकायत की कि एकदम से उनकी आंखों की रोशनी चली गई है। और डॉक्टर्स, जो भोपाल के डॉक्टर थे, एक तो आप इमेजिन करिए कि रात में फुल उस पर तो डॉक्टर रहते नहीं है, इमरजेंसी में एक या दो डॉक्टर बैठते हैं। उन्होंने इस तरह की जो हालात थे उनका सामना कभी नहीं किया था और उनको कोई तजुर्बा नहीं था इंडस्ट्रियल डिज़ास्टर, इस स्केल के इंडस्ट्रियल डिज़ास्टर का सामना करने के। और जो जो सिम्टम थे मिथाइल आइसोसाइनेट के, उनके बारे में भी डॉक्टरों को बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था। और करीब पचास हज़ार लोगों को पहले दो दिन में ट्रीट किया है इन दोनों अस्पतालों ने।
रेहान जी, ये जो लोगों पर बीत रही थी तो इसका कोई डॉक्यूमेंटेड अकाउंट भी है?
देखिए, बहुत सी किताबें लिखी गई हैं, बहुत से लोगों ने अपने अनुभव साझा किए हैं। एक साहब हैं आशय चित्रे, ये बहुत मशहूर फिल्म मेकर हैं और उस ज़माने में भोपाल के भारत भवन के पास रह रहे थे। तो ये वर्णन देते हैं कि करीब तीन बजे सुबह इनको अचानक अपने घर के पास एक शोर सा सुनाई दिया और चित्रे के साथ उनकी पत्नी भी थी जो सात महीने गर्भवती थी, रोहिणी उनका नाम था। उन्होंने दरवाज़ा खोला है और ये गैस का एक, कहते हैं कि बहुत छोटा सा अंश कमरे के अंदर घुसा और बिल्कुल उनको सांस लेने में तकलीफ होने लगी है और उनके आंखों और नाक से जिसे कहते हैं कि पीले रंग का एक द्रव निकलने लगा है। और उन्होंने तुरंत वहाँ पे एक बेडशीट बेडशीट थी अपने बेडरूम में, उसको उन्होंने पकड़ा और ये पूरी ताकत से बाहर भागे हैं। उनके घर के बगल में श्याम सुंदर पटीदार थे, minister of state Arjun Singh cabinet में वो रहते थे और करीब 300 मीटर की दूरी पर मुख्यमंत्री अर्जुन सिंह का बंगला था और हर तरफ गैस फैली हुई थी। अब लोग दौड़ रहे थे सड़कों पर बेतहाशा और उनको अंदाज़ा नहीं था कि कहाँ जाएंगे तो कहाँ वो सेफ होंगे, बिल्कुल डायरेक्शनलेस, और कोई उन्हें बताने के लिए नहीं था कि कहाँ जाएं और कहाँ ना जाएं, और डर इतना था, पैनिक इतना था कि लोग अपने सोते हुए बच्चों को अपने घर में छोड़कर भागे हैं।
क्योंकि ना अलार्म बजा था ना कुछ।
अब आप समझ लीजिए, उससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए। और जैसे कि भीड़ भाग रही है और लोग, कुछ लोग भागते भागते थक जाते थे, तो जो दूसरे लोग थे वो पीछे मुड़कर उनका हालचाल लेने रुकते नहीं थे, वो सीधे भागते चले जाते थे। तो चित्रे दंपति हैं, ये वहाँ पर नज़दीक में पॉलिटेक्निक था, वहाँ जाकर उन्होंने शरण ली और फिर उन्होंने कहा कि इसके आगे वो नहीं जाएंगे। और करीब पाँच बजे पुलिस की एक वैन आई है, उन्होंने अनाउंस किया है, वैन से बाकायदा अनाउंसमेंट हुआ है कि अब सारे लोग अपने घर वापस जा सकते हैं, अब सुरक्षित है सब कुछ। लेकिन किसी ने उसका यकीन नहीं किया। और चित्रे का अनुभव ये है, वो बताते हैं कि तीन दिन बाद वो अपने घर वापस लौटे हैं। उनके घर के कंपाउंड में एक अनार का पेट पेड़ था, वो पूरी तरह से पीला पड़ चुका था और एक पीपल का पेड़ था, उसके सारे पत्ते काले हो गए थे। अब आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कितना भयावह दृश्य था वहां पर।
बिल्कुल। और रेहान जी, अगर हम बात करें, हम आपके कमेंट्स भी यहाँ पर लगातार पढ़ रहे हैं और हम ज़रूर आपके जो टिप्पणियाँ हैं वो यहाँ पर ज़रूर लेंगे, लेकिन क्योंकि यहाँ पर रुचि इसमें इस इस वजह से बढ़ रही है कि अस्पताल का जो हालात थे वो किस तरह के थे वहाँ पर जब ये सब चीज़ें चल रही थी।
देखिए, हमीदिया अस्पताल बहुत मशहूर अस्पताल है भोपाल का। वहाँ सबसे पहला जो पेशेंट पहुंचा है वो रात के सवा बजे, यानी गैस रिसाव के एक घंटे बीस मिनट के बाद, और पाँच मिनट के अंदर हजार लोग, करीब एक हजार लोग वहां पहुंच गए और ढाई बजते बजते करीब चार हजार लोग उस अस्पताल में पहुंचे हुए थे। जो फ्लोर था अस्पताल का उस पर खून भरा हुआ था, उल्टियाँ लोगों ने की हुई थी और डॉक्टर्स का कहना है कि करीब 500 से हजार के बीच लोग जो मर गए थे बिना किसी रजिस्ट्रेशन के, बिना लोगों को बताए अपने लोगों के शव ले गए थे। और जो हिंदू जहाँ पर अंतिम संस्कार किया जाता है शमशान में, वहाँ पर नौ बजे के बाद पंद्रह चिताएं एक साथ जलाई गई, यानी पंद्रह पंद्रह लोगों के शव को एक चिता में रखा गया और ये सिलसिला बिल्कुल लगातार चलता रहा। और थोड़ी देर में पूरे इलाके की जो वहाँ पर जितने भी शमशान गृह थे वहाँ की सारी लकड़ियाँ ख़त्म हो गई और वहाँ मुस्लिम कब्रिस्तान में जगह नहीं थी लोगों को दफनाने के लिए, तो एक एक गड्ढे में ग्यारह ग्यारह लाशों को दफनाया जा रहा था। सारी दुकानें बंद कर दी गई थी और पूरे जो स्कूल थे उनको बारह दिनों के लिए बंद कर दिया गया था। तो ये माहौल था भोपाल का।
भोपाल का। और देखिए, अगर आपको लग रहा है कि उन्नीस सौ चौरासी में ये अचानक से रिसाव हुआ तो ऐसा नहीं है। जब ये फैक्ट्री वहाँ पर बनी थी और वहाँ पर उत्पादन शुरू हुआ था, एक सबसे पहला जो केस आया था वो था टॉक्सिक फॉस्जीन गैस को एक वहीं के जो एक कर्मचारी है उसने उसको इनहेल कर लिया था और वो वहाँ पर हॉस्पिटलाइज हो गया तुरंत। और इसके बाद एक पत्रकार ने, जब खोजी पत्रकार ने इन्वेस्टिगेशन की तो उन्होंने बोला, उन्होंने एक पूरा आर्टिकल लिखा था, wake up Bhopal, you are on the edge of a volcano. और फिर भी किसी ने सुध नहीं ली और जिसका नतीजा आज आप रेहान फ़ज़ल के ज़रिए सुन रहे हैं कैसे उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस त्रासदी हुई। यहाँ पर हम आपके कुछ कमेंट्स भी लेंगे। सबसे पहले यूट्यूब से सैयद अनवर कह रहे हैं, रेहान सर क्या आपने ग्राउंड रिपोर्टिंग इनकी भी की थी क्या?
नहीं, तब तक हमने अपना करियर नहीं शुरू किया था, हम पढ़ रहे थे। आ, अभी उसके करीब सात आठ साल बाद पत्रकारिता में हम आए, लेकिन इंटरेस्ट था, ज़रूर था, क्योंकि भारत के हर आदमी को इंटरेस्ट था कि इतना बड़ा डिज़ास्टर हो गया, इतनी बड़ी त्रासदी हो गई, तो लोग उसको ध्यान से देख रहे थे कि ये क्या हो रहा है।
और फ़ेसबुक पर जो है वो लिख रहे हैं कि दिनेश ज्ञान चंदानी ये लिखते हैं कि भोपाल गैस लीक से भोपाल की राजनीति पर क्या असर हुआ, क्या इसका असर भोपाल में अभी तक है?
नहीं है तो असर है। अगर आप चिकित्सकीय रूप से देखें तो अगली जनरेशन तक असर पड़ा। मतलब बहुत से लोग लोगों बहुत सी महिलाओं का एबॉर्शन हुआ, डिफॉर्मिटी हुई, जो बच्चे पैदा हुए, उसका असर अभी तक है। राजनीति पे असर तुरंत तो नहीं हुआ, क्योंकि अगर आपको ख्याल हो कि उन्नीस सौ चौरासी में कांग्रेस की सरकार थी और उसके तुरंत बाद चुनाव हुए थे जिसमें राजीव गांधी बहुत बड़े बहुमत से जीत कर आए थे, तो इसका कोई असर ये कहें कि राजनीतिक रूप से उस समय पड़ा हो तो नहीं पड़ा, क्योंकि राजीव गांधी जीते, इसके बावजूद जीते, इतने बड़े डिजास्टर के बावजूद।
लेकिन जो राज्य सरकार है, केंद्र सरकार है, उसका रवैया कैसा था इस पूरे पृष्ठभूमि में जब ये सब चीज़ें हो रही थी?
देखिए, केंद्र सरकार ने राज्य सरकार के अनुरोध पर डॉक्टरों का एक बहुत बड़ा दल वहां भेजा। इसके साथ ही सीबीआई की टीम भी वहां गई कि ये ये सब जांच करने के लिए कि ये कैसे हुआ। जो वहाँ के ज़िला मजिस्ट्रेट थे उन्होंने उस फैक्ट्री को, यूनियन कार्बाइड की जो फैक्ट्री है उसको 3 दिसंबर को ही बंद करने के आदेश दे दिए थे और 5 उनके बड़े अधिकारियों को उन्होंने गिरफ्तार कर लिया था। जुडिशियल इंक्वायरी का आदेश दे दिया गया था और डॉक्टरों पर एक तरह से गैग ऑर्डर सरकार का लागू हो गया था कि वो आज़ाद नहीं थे कि क्या हो रहा है ये सब बताने के लिए पत्रकारों को अपने अनुभव शेयर करने के लिए डॉक्टर आज़ाद नहीं थे। और सरकार ने तय किया था कि पूरे शहर को इवैक्यूएट कर दिया जाएगा वहाँ से, लेकिन इसकी खबर आम जनता को नहीं दी गई। नतीजा ये हुआ कि जो एलीट थे, जो सुविधा संपन्न थे, वो तो शहर से बाहर चले गए और बहुत बड़ी जन जनसंख्या जो कि मजदूर थे, उनका आमदनी का बहुत बड़ा जरिया नहीं था, उनके पास बहुत पैसे नहीं थे, तो उनको एक तरह से उनके हाल पर छोड़ दिया गया, उनके आप जैसा चाहें अपने को बचाने की कोशिश करें। और एक बहुत बड़ी महामारी का खतरा फैल गया क्योंकि लाखों हरी मक्खियों ने पूरे शहर पर एक तरह से हमला बोल दिया। ये हरी मक्खियां तभी आती हैं जब लाशों को ढंग से जैसे कहते हैं डिस्पोज ऑफ नहीं किया जाता है। तो उसकी वजह से तमाम हर जगह हरी मक्खियाँ थीं। शुरू में सेना को भी बुलाया गया और सेना ने बहुत मेहनत से जानवर, लाखों की संख्या में जानवर भी, लाखों तो नहीं हज़ारों की संख्या में जानवर मवेशी मारे गए थे, तो उनके शव तमाम पड़े हुए थे। तो शुरू में सेना के जवानों ने उनका अंतिम संस्कार करने की कोशिश की, लेकिन बाद में जो प्रशासन था उसने स्वीकार किया कि जानवरों को पूरी तरह से जिसे कहते हैं दफनाया नहीं जा सकता, क्योंकि सैनिटरी वर्कर्स जो थे उनकी बहुत सख्त कमी थी। अब लोगों ने बिल्कुल एक तरह से भागना, शहर को एक तरह से छोड़ दिया, छोड़ने की प्रक्रिया में लग गए, जिसे जहां जगह मिली वहां उसने भागने की कोशिश की।
हम्म। लेकिन रेहान जी, मुआवजा कितना मिला और किस तरह से उसका मतलब एक तरह से वितरण हुआ, ये सब चीज़ें और विरोध प्रदर्शन कैसे हुए, इस पर भी बात करना चाहेंगे।
देखिए, ये ज़्यादातर जो विक्टिम्स थे डेली वेज अर्नर थे, वो रोज़ दिहाड़ी पर आ, काम करते थे और उनको कुछ भी खाने के लिए नहीं मिल रहा था और कोई रिसोर्सेज नहीं थे उनके पास कि वो खाना खरीद सकें, और अगर मिल भी रहा था तो उनकी महिलाएं, उनकी बीवियां या उनके घर में जो महिलाएं थीं इस पोजीशन में नहीं थी कि वो खाना पका सकें। और जो सबसे शॉकिंग बात है कि उनको जो रिलीफ मनी दिया गया वो दो सौ रुपये दिया गया हर व्यक्ति को, और वो भी क्रॉस्ड चेक के रूप में। और प्रक्रिया ये थी कि आप पहले अपने को आइडेंटिफाई करिए और फिर बैंक में अपना अकाउंट खोलिए, बीस रुपए देकर, बीस रुपए देकर उस ज़माने में अकाउंट खुलता था। तो ब, मतलब फ़ौरन पैसा भी नहीं मिल रहा था, मतलब आप पहले बैंक में अकाउंट खोलिए, बीस रुपए जमा करिए, फिर दो सौ रुपये आपको कहीं जाकर मिलेंगे।
उसके बाद पैसे
तो कई बार बैंकों ने शिकायत की कि भाई इस प्रॉब्लम, तो फिर ये वेव ऑफ कर दिया गया कि भाई बीस रुपये ज़रूरी नहीं है अकाउंट खोलना।
बिल्कुल।
और कई लोगों के इस तरह की स्थिति थी और जनवरी तक लोग बुरी तरह से नाराज़ हो चुके थे और नागरिक राहत और पुनर्वास समिति ने एक तरह से चक्का जाम आयोजित किया और जनवरी तीन को जहरीली गैस कांड संघर्ष मोर्चे ने एक धिक्कार दिवस मनाया।
लेकिन सर कई लोग के तो खाते ही नहीं होंगे।
चीफ मिनिस्टर के घर के सामने उन्होंने धरना दिया। दिक्कत ये थी कि जो जो रिलीफ डिस्ट्रीब्यूट की जा रही थी उसमें और एक्स ग्रेशिया जो पेमेंट सरकार की तरफ से अनाउंस किया गया था वो ये था कि हर मृत व्यक्ति के करीबी व्यक्ति को दस हज़ार रुपये दिए जाएंगे, दो हज़ार रुपये दिए जाएंगे सीरियसली जो गंभीर रूप से प्रभावित हुआ हो, और सौ से एक हज़ार रुपये दिए जाएंगे जिसको जिसे कहते हैं मामूली रूप से प्रभावित हुआ है।
शुरू में सरकार ने करीब सैंतीस लाख रुपए बांटे हैं पाँच हज़ार सात सौ चौबीस लोगों को, और लेकिन सात दिसंबर को यानी इस दुर्घटना के चार दिन बाद इस मुहिम को रोक दिया गया और सरकार ने कहा कि अब हम तभी रुपए बांटेंगे जब हम सारे जगह का निरीक्षण कर लेंगे, डोर टू डोर जाकर पता लगाएंगे और वो भी रुपया क्रॉस चेक के रूप में बांटा जाएगा। तो इससे बहुत कंफ्यूजन हुआ, लोगों ने बहुत सफ़र किया।
हम्म। तो रेहान जी, अभी जो आपने खुद ही जिक्र किया मुआवजे को लेकर भी कुछ विवाद हुए और उसमें भी काफ़ी एक झालमेल जिसे कहते हैं वो था थोड़ा।
देखिए, अमरीकी अदालत में भारत सरकार ने मांग की कि ती, तीन पॉइंट तीन दशमलव पाँच बिलियन डॉलर उनको मुआवजे के रूप में दे यूनियन कार्बाइड, और काफ़ी हील हुज्जत के बाद उन्नीस सौ नवासी में यूनियन कार्बाइड ने करीब सैंतालीस करोड़ डॉलर देना स्वीकार किया। इसके यानी वो उसका वन सेवेंथ भी नहीं था जो मांग की गई थी। और सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइंस इशू की कि ये किस तरह से ये पैसा लोगों में बांटा जाएगा। और शुरू में ये जो ये जो पैसे थे रिजर्व बैंक में जमा किए गए 750 करोड़ थे, लेकिन उन्हीं दिनों रुपए का मूल्यन हुआ तो ये ये जो अमाउंट था ये बढ़कर 3000 करोड़ रुपए हो गया। और उन्होंने जो गाइडलाइंस की उसके हिसाब से मरने वाले व्यक्ति को एक से तीन लाख रुपए और जिसको बाद में पाँच लाख कर दिया गया, और जो पार्शली डिसेबल्ड लोग थे उनको पचास हज़ार से दो लाख रुपए के बीच, और जो टेम्परेरी जो डिसेबल्ड थे उनको पच्चीस हज़ार से एक लाख के बीच रुपए देने की बात कही सुप्रीम कोर्ट ने। लेकिन स्टेट गवर्नमेंट ने लोअर लिमिट चुनी इसमें, यानी पच्चीस हज़ार से एक लाख के बीच में, तो उन्होंने पच्चीस हज़ार देना तय किया। और उन्नीस सौ नवासी में, और जब ये पैसे दिए गए तो छः पिछले साल छः सालों से जो एक्स ग्रेशिया पेमेंट सरकार दे रही थी वो पैसे काट लिए गए इसमें से। मतलब जो सरकार दे चुकी थी, जो उन्होंने पहले दे दिया था, वो पैसा जो फाइनल सेटलमेंट हुआ उसमें से काट लिया गया।
अच्छा, जो उन्होंने पहले दे दिया था,
तो इस तरह के विवाद थे। और जिसे कहा जाए कि Bhopal Gas Tragedy भारत के प्रशासन के लिए बहुत बड़ी चुनौती थी। वो आदी थे फ्लड्स के, अर्थक्वेक के, इन इन सब चीज़ों के, साइक्लोन्स के, लेकिन उन्होंने इस लेवल का, इस स्तर का इंडस्ट्रियल डिजास्टर का सामना कभी नहीं किया था। 2004 में बीबीसी के रेडियो 5 ने एक रिपोर्ट ब्रॉडकास्ट की थी और उसमें बताया गया था कि वो जगह में अभी भी टॉक्सिक केमिकल्स हैं, उसमें बेंजीन हेक्सा क्लोराइड जैसे जैसे ख़तरनाक केमिकल्स भी थे।
क्लोराइड।
2009 में centre for science and environment ने एक रिसर्च की थी और उन्होंने कहा था कि फैक्ट्री और उसके तीन किलोमीटर के इलाके में अभी भी ग्राउंड वाटर में जो ज़मीन के नीचे पानी है उसमें कंटेमिनेशन पाया गया था। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकती हैं कि कितना बड़ा डिज़ास्टर था भारत के लिए। और अभी तक और ईश्वर न करे कि ये इसका सामना करना पड़े भारत के या दुनिया के किसी भी देश के लोगों को, लेकिन ये बहुत बड़ा डिज़ास्टर था।
बिल्कुल। और वैरन एंडरसन जो कि इसके मुख्य आरोपी थे 2014 में फ्लोरिडा राज्य में जो कि अमेरिका में है, वहाँ पर उनका देहांत हो गया था। और दिल मतलब आयरनी कहेंगे अब जो भी आप कह लीजिए, उनको ट्रायल उनका एक भी नहीं हुआ सरकारी कोर्ट में, भारतीय कोर्ट में।
नहीं नहीं, दिलचस्प बात यह है कि वो वो भारत आए थे और भारत में उनको गिरफ्तार भी किया गया भोपाल में जैसे ही वो उतरे, लेकिन छः घंटे के अंदर अमरीकी दबाव था या जो भी दबाव था, छः घंटे के अंदर उनको स्टेट प्लेन से दिल्ली ले जाया गया और फिर वो वहाँ से अमेरिका वापस चले गए वापस चले गए।
सुरक्षित निकल गए,
जो जो जवाबदेही उनकी तरफ से बननी चाहिए थी उस समय वो बिल्कुल भी नहीं।
नहीं बन पाए।
और ये ये एक बहुत लंबी कहानी है, इस पे कभी और चर्चा करेंगे कि किस तरह एंडरसन भारत की ज़मीन से सुरक्षित वापस अमेरिका पहुंचे।
और आज भी 36वीं बरसी 2000 साल 2020 में जो है वो मनाई गई थी भारत गैस त्रासदी, और आज भी न्याय की गुहार लगाई जा रही है। तो इसी के साथ हम इस एपिसोड से आपसे लेते हैं विदा। अगले हफ्ते अगले हफ्ते फिर इसी समय पर और इसी दिन आएंगे एक नए मुद्दे के साथ। ऐसा कैसे हुआ मैं। नमस्कार
नमस्कार।
सर। ये बहुत बढ़िया लगा लास्ट में जो डिस्कशन एकदम नेचुरल हुआ, मज़ा आया सर। ये ऐसे ये लगता है लाइव।
चलिए साहब।
इसी समय पर और इसी दिन आएंगे एक नए मुद्दे के साथ। ऐसा कैसे हुआ। नमस्कार सर। मैं तो खो गई थी इस वाले में, आपने जैसे जैसे।
अच्छा।